नमस्कार, आप देख रहे हैं khabardinbhar, मैं हूं शेख जूही। रुख करते हैं दिन भर की तमाम बड़ी खबरों की ओर। प्रदेश में मौसम शुष्क बने रहने के चलते अब दिन और रात के तापमान में लगातार बढ़ोतरी दर्ज की जा रही है, जिसके चलते अब लोगों को गर्मी और उमस फिर से सताने लगी है। हालांकि मौसम विभाग की ओर से आने वाले दिनों में कुछ जिलों में हल्की से मध्यम तो कुछ जिलों में हल्की बारिश होने की संभावना जताई गई है, जिसके बाद लोगों को गर्मी और उमस से राहत मिलने की उम्मीद है। जयपुर एयरपोर्ट पर 17 जुलाई को डोडा में शहीद दोनों जवानों के पार्थिव शरीर पहुंचे। कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष गोविंद सिंह डोटासरा और नेता प्रतिपक्ष टीकाराम जूली भी एयरपोर्ट पहुंचे थे। आतंकी हमले पर दोनों ने चिंता जताते हुए कहा, सरकार ने कहा था कि एक के बदले 10 साल लाएंगे, लेकिन हकीकत कुछ और है। हमले बढ़ रहे हैं, केंद्र को ठोस कदम उठाने चाहिए। सवाई माधोपुर विधायक किरोड़ीलाल मीणा 3 दिनों से सवाई माधोपुर में है। बुधवार को किरोड़ीलाल मीणा सर्किट हाउस में जनसुनवाई कर रहे थे और अचानक कांग्रेस सांसद हरीश मीणा वहां पहुंच गए। हरीश मीणा टोंक सवाई माधोपुर लोकसभा सीट से सांसद हैं। सांसद हरीश मीणा ने किरोड़ीलाल मीणा की जनसुनवाई में आए परिवादियों से उनकी समस्याओं के बारे में जानकारी ली और बोले कि हम दोनों आप लोगों के लिए मिलकर काम करेंगे, आमजन के काम और क्षेत्र के विकास के लिए काम करेंगे। मुख्यमंत्री bhajanlalsharma के सामने लोगों की समस्या को रखेंगे, समस्या के समाधान का प्रयास करेंगे। झालावाड़ जिले के अकलेरा कस्बे में बुधवार को फिर से साफ सफाई की व्यवस्था के हालात बिगड़ते हुए दिखाई दिए। नगरपालिका में ठेके पर चल रहे कर्मचारियों का पिछले 7 महीने से भुगतान नहीं हुआ। नगरपालिका में सफाई कर्मचारियों का 7 महीने से भुगतान अटका होने की वजह से कर्मचारी हड़ताल पर चले गए। सफाई कर्मचारियों ने बताया कि 7 महीने से भुगतान नहीं मिलने से हमारे घर की व्यवस्था पूरी तरह बिगड़ गई है। भरतपुर में भारी बवाल देखने को मिला। यहाँ कांग्रेस के छात्र संगठन एनएसयूआई के कार्यकर्ताओं ने जमकर विरोध प्रदर्शन किया। भरतपुर में एनएसयूआई छात्रों ने यूनिवर्सिटी में छात्र संघ चुनाव के बहाल को लेकर विरोध प्रदर्शन किया। छात्र जिला कलेक्टर कार्यालय से पैदल मार्च निकालते हुए सीएम जनसुनवाई केंद्र की ओर आगे बढ़े तो पुलिस बल ने उनको यातायात चौराहे पर रोक लिया। इस दौरान पुलिस कर्मी और एनएसयूआई छात्रों के बीच धक्का मुक्की भी हुई। प्रदेश के युवा सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर अभियान चला रहे हैं। प्रदेश के युवा नई भर्तियों में पदों में वर्गीकरण की मांग कर रहे हैं। एनएफयू सहित प्रदेश के युवा एक्स पर अभियान चला रहे हैं। सोशल मीडिया के माध्यम से सरकार तक अपनी मांग हैशटैग बेरोजगार मांग पद वर्गीकरण के जरिए पहुंचा रहे हैं। यह हैशटैग भारत में टॉप ट्रेंड कर रहा है। मेडिकल काउंसलिंग कमेटी ने मेडिकल कॉलेज को सीट की डिटेल्स जारी करने के लिए कहा। इसके लिए 20 जुलाई तक का समय दिया गया है। कॉलेज को एमसीसी की ऑफिशियल वेबसाइट mcc.nic.in पर जाकर ये डिटेल्स जमा करानी होगी। बता दें, एमसीसी देश में 12वीं के बाद मेडिकल और डेंटल कोर्सेज में एडमिशन के लिए नीट यूजी एग्जाम के आधार पर काउंसलिंग कंडक्ट करती है।
आम आदमी पार्टी के नेता संजय सिंह ने bjp पर हमला बोला। उन्होंने कहा कि चुनाव से पहले अरविंद केजरीवाल ने कहा था 2 महीने में योगी जी हट जाएंगे। इस बात का खंडन ना तो मोदी ने किया, ना amitshah ने और ना ही पार्टी ने। अब योगी आदित्यनाथ को हटाने की योजना पर काम तेज हो गया है। अगर ये सच नहीं है तो मोदी जी इस बात का खंडन क्यों नहीं करते? पंजाब और हरियाणा हाईकोर्ट द्वारा किसानों के दिल्ली चलो मार्च के सिलसिले में दर्ज मामले में जमानत दिए जाने के बाद किसान कार्यकर्ता नवदीप सिंह अंबाला केंद्रीय कारागार से बाहर आ गए। बता दें, हरियाणा पुलिस ने नवदीप सिंह को दंगे और हत्या के प्रयास सहित विभिन्न आरोपों में 28 मार्च को मोहाली से गिरफ्तार किया था। सपा प्रमुख अखिलेश यादव ने कहा कि सरकार आपस में लड़ रही है, कुर्सी की लड़ाई में जनता परेशान है। सरकार ने जनता को अपने हाल पर छोड़ दिया। सीएम ने खुद माना कि दलाली हो रही है, फिर दलाली करने वालों पर एक्शन क्यों नहीं हो रहा? सुनिए अखिलेश यादव ने क्या कुछ कहा।
कुर्सी की लड़ाई में जनता बहुत परेशान है। आप सोचिए, खबर ये आ रही है कि महिला ने अपने ऊपर जिंदा आग लगा करके जान दे दी। जिंदा है कि एक्सपायर हो गई? आप सोचिए, आप लोग खुद सोचिए कि एक महिला अपना न्याय मांगने गई और उसने आत्मदाह कर दिया और थाने में पुलिस वहां थी, प्रशासन क्या कर रहा था वहां पर? और इनके विधायक खुद आरोप लगा रहे हैं और मुख्यमंत्री खुद स्वीकार कर रहे हैं दलाली हो रही है। तो सवाल ये, जनता ये भी तो सुनना चाहेगी या जानना चाहेगी कि अगर मुख्यमंत्री महसूस कर रहे हैं कि दलाली हो रही है तो जो दलाली कर रहे हैं उन पर कार्रवाई क्या करना है? जिस विभाग के बारे में वो आरोप लगा रहे हैं वो विभाग तो सबसे करीब है उनके।
आज खबर दिन भर में इतना ही। दिन भर की तमाम खबरों के साथ आपसे फिर रूबरू हूँ। शुक्रिया।